वेलकम बैक तो वर यूट्यूब चैनल सेंडरा एडवांस एजूकेशन और टोड़े विए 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 बच्चो आज का हमारा टोपिक है चैप्टर वन का वर्ड प्रोब्लम वर्ड प्रोब्लम्स ऑन एडिशन एंड सब्स्ट्रेक्शन ओक हमारी कुछ वर्ड प्रोब्लम्स नी कहीं है एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन की आई देखते हैं तो कोश्चन नमबर वन इस परनाव हैड ट्वेल बैलोंस परनाव के पास कितने बैलोंस थे ट्वेल परनाव के पास ट्वेल बैलोंस थे और उनकी मदर ने उन्हें सेवन बैलोंस और दे दिये अब परनाव के पास कितने बैलोंस हैं तो फर्स्ट परनाव के पास बैलोंस थे ट्वेल तो ट्वेल प्लस कि परनाव की मदर ने सेवन बैलोंस उन्हें और दिये परनाव को तो सेवन हमने इसमें प्लस कर दिया जाश्रा कैंड बलल cars 7 equal to 9 जाश्रेकि हमें इसको का करना ये प्लस करना है एड करना है ये हमारी जो अर क्लों प्रोब्लम है वो किसके एडिशन वाली कि नाव टू प्लस सेवन इक्वल टू नाइन एन वन यहां पर कुछ नहीं है तो वन एज़ आ जाता है नीचे राइट वान सो टोटल बैलोंस अब पर्णव के पास कितने हो गए है नाइन टिन ओके हमने हैं ट्वैल उपर लिखा और सेवन जो सिंगल डिजिट है वह हमें सा राइट साइड से लिखना हम सुरू करेंगे अगर यहां पर 7 था तो 2 के नीचे 7 आता है अगर 17 होता तो 7 यहां पर आता 2 के नीचे और 1 के नीचे फिर बना जाता लेकिन हम ही क्या करना है 12 में 7 एड करना था तो 12 लिख करके 2 के नीचे क्योंकि राइट साइड से हम स्टार okay so next question ever there are 75 boys and 23 girls in class second second class may 75 boys hey and 23 girls say find the total number of the student in the class in the total number of student total student कितने हैं इस class में हमें करना क्या है 75 को 23 को add कर देंगे यह कि दोनों boys and girls को हम add करेंगे 75 plus 23 यह भी हमारा plus का है addition का है तो हमने क्या किया 75 उपर लिखेंगे नीचे 23 नोट करते हैं राइट करते हैं तो 5 इनीचे 3 & 7 की नीचे 2 5 plus 3 equal to 8 addition करना आता ही आपको okay 5 & 3 plus 5 3 plus equal to 8 7 plus 2 equal to 9 so total हमार जो students है वो 98 is the answer चलते है next 3 question की तरफ मोहन score 58 runs मोहन ने score किया 58 runs का and 30 runs in a test match okay यह मोहन ने कितना score किया 58 runs का and 30 runs का in a test match एक test match में then find the total numbers of runs scored by मोहन मोहन के थ्रू इनके मोहन के द्वारा बनाए गया जो total score है okay total runs है वो कितने हैं तो हम क्या करना है 58 में हम add करेंगे 30 runs को okay तो 58 plus 30 okay आप भ्यांसे से note करें 58 ओपर लिखेंगे 30 को बिल्कुल ऐसे नीचे इसके not करेंगे और अब इसको add करेंगे तो 8 plus 0 देखे 0 जिसमें add होगा वो digit वो digit खुद ऐसे ही आ जाती है ओके अगर 1 plus 0 तो 1 आ जाता है 2 plus 0 तो 2 आ जाता है यहां पर 8 plus 0 तो 8 ही आ जाये गाए सी okay now 5 plus 3 equal to 8 okay count करें आप 5 को count करें फिर 3 add करें तो 5 3 5 plus 3 equal to 8 so 88 is the answer question number 4 is a fruit seller has 76 mangoes and 15 bananas एक fruit seller जो है फल बेखने वाला उनके पास है 76 mangoes हैं and 15 bananas और 15 15 bananas हैं find the total number of fruits fruit seller has now अब fruit seller के पास total कितने fruits हैं okay यहां भी हमें क्या करना है add करना है so 76 plus 15 equal to how much okay how many fruits 6 plus 5 6 plus 5 equal to 11 okay 6 & 5 को हम add करेंगे तो 6 plus 5 equal to 11 11 का जो once वाला one है वो हमें आपन नोट करेंगे और जो 10th place में बनाता है हो हमारा carry में चला जाता है वह हमने carry कर दिया है right so next अभी से add करते हैं seven plus one equal to eight or eight plus carry वारा जो one था हमारा eight plus one equal to nine so ninety one is the answer in total fruits कितने हो गया फ्रोट सेलर के पास ninety one okay very easy next है there are 75 cows and 23 buffaloes in a dairy field okay dairy field में कितना है 75 तो हैं गाय हैं and 23 buffaloes यानि की भैसे हैं so find the total number of animals in the dairy field उस dairy field में total कितने animals यानि की पसू है अब पसू तो दोनों है काव और बफैलो दोनों को हम add करेंगे so 75 plus 23 75 plus 23 now add this 5 plus 3 equal to 8 yeah and 7 plus 2 equal to 9 so total number of animals in a dairy field equal to 98 is the answer now come to the next one Rahul had rupees 95 he gave he gives rupees 35 to his younger brother अब Rahul के पास कितने amount थी rupees थे 95 total के पास amount थे और उसने राहूल ने अपने यंगर ब्रदर ने की चोटे भाई को 35 rupees दे दिए ओके जिसका नाम किया था निकोंज तो find the rupees with राहूल अब राहूल के पास कितने rupees बचे तो यह हमारा जो question है वो subtraction का है यानि कि minus करने वाला है total amount पहले इतनी थी 95 थे इतने देने के बाद अब उनके पास जो बचेंगे यानिकि हम इस amount में से इस amount को minus कर देंगे subtract कर देंगे तो हमारा answer find हो जाएगा तो हम ओपर लिखेंगे 95 और नीचे minus का sign लागा करके 35 इसको हम minus करेंगे 5 में से 5 गया तो 0 5 में से 5 minus कर दिया तो 0 बसता है okay and 9 में से गर हम 3 को minus करें तो कितना बचेगा 6 राइट तो अब राहूल के पास जो रूपीज बसते हैं वो 60 इस दा answer now come to the next bunty had rupees 87 okay bunty के पास 87 रूपीज थे out of them he spend rupees 69 on cricket bat उसमें 69 rupees spend कर दिये खर्च कर दिये गए cricket bat के लिए how many rupees are left with bunty now और bunty के पास कितनी amount यानके कितने पैसे बचे यह भी हमारा sum subtraction का है इसे भी हमें minus करना है so total amount total rupees थे हमके पास 87 87 में से हम minus करेंगे 69 को okay तो यहाँ पर देखे 7 उपर है नेचे बड़ी digit है okay 87 minus 69 तो यह से हमनसना ही माइनस